Namskar, स्वागत है आप सबका मेरे channel Bindas Cooking with Ritu में। pizza खाना सबको बहुत अच्छा लगता है, स्पेशली बच्चों को तो pizza बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो चलिए आज बनाते हैं liquid dough pizza. इसमें ना हमने maida का इस्तेमाल किया है ना yeast का, और फिर भी इतना ज़्यादा करारा और कुरकुरा बनेगा कि आपको देखते ही बन मन करेगा कि आप इसे ज़रूर बनाएं। और ये काफ़ी healthy भी है क्योंकि इसके अंदर हमने makke ke aate का इस्तेमाल किया है। मक्के का आटा सर्दियों में हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। ये देखिए कितना अच्छा pizza बना है और कितना अच्छी तरह से चीज़ स्ट्रेच भी हो रहा है। ना हमें pizza base की ज़रूरत है और फटाफट से ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 12 मिनट के अंदर आप ये pizza तैयार करके रख सकते हैं। बस इसके लिए हमें थोड़ी सब्जियां कटी हुई चाहिए, इसके अलावा कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो हमारे पास मौजूद ना हो। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सब मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। सबसे पहले हम एक बाउल के अंदर एक कप मक्के का आटा लेंगे और उसमें मैंने डेढ़ चम्मच के लगभग जो है आटा मिला दिया है, गेहूं का आटा, और आधा चम्मच नमक। अब हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक डो बनाकर तैयार कर लेंगे। क्योंकि ये मक्का का आटा है तो इसमें हमें काफ़ी ज़्यादा पानी की ज़रूरत होगी, लगभग ढाई से तीन कप के लगभग पानी, यानी जितना आपने मक्का का आटा लिया है उससे ढाई से तीन गुना तक पानी जो है वो लग सकता है। मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इस तरह से इसका बिल्कुल जिस तरह से हम डोसे का बैटर बनाकर तैयार करते हैं ऐसा ही बैटर बना के तैयार कर लिया है। ये pizza हम बिल्कुल thin crust का बनाएंगे, बहुत ज़्यादा नीचे से कुरकुरा बनेगा और सारी सब्जियां जो हैं वो हमारी सेहत के लिए अच्छी होती हैं, तो उसके ज़रिए हम बच्चों को कुछ भी सब्जियां खिला सकते हैं। मक्का की रोटी बच्चे खाना पसंद नहीं करते, इस तरह से हम उन्हें healthy खाना खिला सकते हैं और tasty भी, जो उनका फेवरेट हो। धीरे-धीरे हम इसको एक पतला घोल बनाएंगे, बिल्कुल जैसे हम डोसे का बैटर बनाते हैं। मैंने इसके अंदर पौने तीन कप यानी ढाई कप और दो टेबलस्पून और पानी इसके अंदर ऐड किया है। अब हम एक फ्राइंग पैन को गैस के ऊपर रखेंगे, उसमें एक टीस्पून ऑयल लेंगे और एक टेबलस्पून हम इसमें बटर ऐड कर देंगे। अगर आप चाहें तो बटर थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अब हम इसके अंदर एक टेबलस्पून के लगभग गार्लिक ऐड कर देंगे, जो मैंने बारीक चॉप कर ली है। जब गार्लिक अच्छी तरह से 10 से 20 सेकंड के लिए फ्राई हो जाएगी तब हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे। प्याज को एक मिनट तक सौते करने के बाद अब हम इसके अंदर सब्जियां ऐड कर देंगे। सब्जी आप अपनी मर्ज़ी से जो मर्ज़ी डाल सकते हैं। मैंने टमाटर, बारीक काटा हुआ पनीर और लाल शिमला मिर्च डाली है, हरी शिमला मिर्च मैंने इसके अंदर ऐड ऐड की है। साथ में मैंने थोड़े से बॉइल्ड कॉर्न ऐड किए हैं और एक टमाटर को मैंने बारीक काट कर डाला है। इस तरह से सारी सब्जियों को डालने के बाद हम इसके अंदर एक टीस्पून ऑरिगेनो, एक teaspoon mixed herb, half teaspoon salt डालेंगे और साथ में आप चाहें तो थोड़ी सी लाल मिर्च और काली मिर्च भी डाल सकते हैं। मैंने दोनों अवॉइड किए हैं क्योंकि सॉस में भी मिर्च होती है। अब हम इसके अंदर एक tablespoon pizza pasta sauce और एक टेबलस्पून टोमेटो केचप डालेंगे। pizza पास्ता सॉस की रेसिपी मैंने अपने चैनल पर डाली हुई है, बहुत आसान होती है बनानी, आप चाहें तो वहाँ से जाकर चेक कर सकते हैं।
बाज़ार से बहुत सस्ती पड़ती है और छः महीने तक भी हम इसे घर में स्टोर करके रख सकते हैं। सारी सब्जियों को हम हाई फ्लेम के ऊपर एक से डेढ़ मिनट तक के लिए स्टर फ्राई करेंगे। उसके बाद हम कोई भी नॉन स्टिक तवा लेंगे। आप चाहें तो आप घर का लोहे का तवा भी ले सकते हैं, बस का तवा थोड़ा हैवी होना चाहिए। फ्राइंग पैन में भी इसे बनाया जा सकता है। और देखिए हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी लगभग इस तरह से होनी चाहिए। अब हम एक करची भरकर यानी वन लैडल फुल जो है वो इसको बैटर को एक ही जगह पर डालेंगे। बस इसी समय हमें हल्का सा ध्यान रखना है ताकि इसकी शेप बिल्कुल गोल आए। हमें इसी तरह से इसे तवे के ऊपर ऐड करना है। इस तरह से एक बार में हम तीन से चार pizza बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप चाहें तो थोड़े बड़े साइज़ के pizza भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब हम इसे ढक देंगे और दो से तीन मिनट तक के लिए इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर पकने देंगे। जब ये दूसरी साइड से हमें देखने से पता लग जाएगा कि ये बिल्कुल सिक चुका है तो इसके ऊपर ये सूखा सा हो जाएगा। तब हम इसके ऊपर आराम से हल्का सा ऑयल लगाएंगे अगर ज़रूरत पड़े तो, या बिना उसके ही हम इसे आराम से पलट देंगे इस तरह से। अब हम इसके ऊपर जो हमने जो pizza के लिए सामान बनाया है उसको इसके ऊपर ऐड करेंगे। सबसे पहले मैंने एक चीज़ का स्लाइस रख दिया है। एक तो इससे ये चीज़ ही बनेगा, दूसरा बेनिफिट ये हो गया कि सब्जियां जो है चीज़ मेल्ट होने के बाद उससे स्टिक हो जाएंगी और वो इससे स्लिप नहीं होंगी। अब हम एक एक चम्मच जो हमने स्टर फ्राई वाली सब्जियां थी वो इनके ऊपर फैला देंगे इस तरह से। आप चाहें तो थोड़ी ज़्यादा भी फैला सकते हैं, पर ज़्यादा भी सब्जियां भी pizza के ऊपर अच्छी नहीं लगती, बस इतनी काफ़ी है। एक एक चम्मच इस तरह से जो हमने सब्जियां फ्राई करके रखी थी वो उसके ऊपर फैलाने के बाद अब हम इसके ऊपर मोज़रेला चीज़ डालेंगे। चीज़ आप कितना भी डाल सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। कभी-कभी बच्चों को ज़्यादा चीज़ी pizza पसंद आता है तो आप थोड़ा चीज़ ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा चीज़ जो है मैंने सारे pizza के ऊपर फैला दिया है। और मेरे पास काले वाले ऑलिव पड़े थे तो ऊपर से गार्निशिंग के लिए मैंने एक एक ऑलिव भी इसके ऊपर ऐड कर दिया है। इस तरह से हमारा बहुत ही अच्छा pizza जो है अब बेक होने के लिए तैयार है। अब हमें कुछ नहीं करना, बस गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है और इसे कवर कर देना है अच्छी तरह। और अगर आपके पास नॉन स्टिक तवा ना हो तो दो तवे एक के ऊपर एक रख कर पकाएं। पाँच से सात मिनट के अंदर बहुत ही अच्छा, जो कि thin crust pizza है, नीचे से बिल्कुल करारा है और ऊपर से बहुत ही अच्छा pizza बनकर तैयार हो जाएगा। आपके घर में बच्चों को सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है क्योंकि इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है और इसका जो क्रस्ट है वो बहुत ज़्यादा थिन है और कुरकुरा भी बना हुआ है। बस सर्व करने के लिए आप इसे सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे हमने सॉस ऐड की है, ज़रूरत नहीं है। ये देखिए क्रस्ट कितना पतला है, आपको मैं दिखा रही हूँ, और कुरकुरा भी है और चीज़ी तो बनता ही है। अगर आप मोज़रेला चीज़ डालेंगे तो चीज़ी तो बनेगा ही। आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आप सबका मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ हो। Thank you. Please.